सो, अभी तक हम लोग काफी बात कर चुके हैं जो टैग्स हम लोग हर कोड में देखने वाले हैं, जैसे HTML tag हो गया या बॉडी टैग हो गया, हेड टैग हो गया, टाइटल टैग हो गया, ये लगभग आप लोग हर वेब पेज पे देखोगे, राइट। तो इसलिए हम लोग अभी क्या करने वाले हैं, थोड़े और टैग्स देखेंगे जो कि एड ऑन्स है, मतलब, अ, आपके काम में आते हैं। जैसे सपोज हेडिंग हो गया, राइट, हमने पैराग्राफ देखा है, पैराग्राफ टैग, और भी आगे बहुत सारे ऐसे टैग्स हैं, जैसे बोल्ड करने के लिए अलग टैग है, italics करने के लिए अलग टैग है, लिस्ट बताने के लिए अलग टैग है, इमेज के लिए अलग टैग है। तो ये सारे टैग हम लोग एक एक करके जो है देखने वाले हैं, राइट। तो अभी मैं क्या करता हूँ, अभी मैं यहाँ पर वो बेसिक जो हमारा स्केलेटन है वो ले लेता हूँ। आप सब जानते हैं बेसिक स्केलेटन कैसे लेना है। You have to just type the exclamation mark और एंटर दबा देना है, right, and you will get this basic, uh, what you can see the skeleton of HTML code, right. मतलब ये तो हर किसी कोड में रहने वाला है, ठीक है। और अभी मैं आपको क्या बताने वाला हूं, मैं आपको बताने वाला हूं एक छोटा सा वेब पेज बना करके, जिसमें मैं आपको HTML की थोड़ी सी जानकारी बस वेब पेज के जरिए बताऊंगा, ठीक है। तो अभी मैं क्या करता हूं, ब्राउजर खोल लेता हूं एक साइड और एक साइड हमारा ये कोड रहने देता हूं। तो अभी हमारा जो index dot H T M L है वो यहाँ भी खुला है और ब्राउजर में भी खुला है, राइट। जैसे आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पे डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है और ये एक ब्लैंक कैनवास है। तो अभी मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे, अ, यहाँ पे बॉडी के अंदर वो आएगा सब कुछ जो आप लोग यहाँ पे डिस्प्ले करने वाले हो, राइट। तो हम लोग बॉडी के अंदर ही लिखने वाले हैं ऑफकोर्स। और हमारी हेडिंग टैग के बारे में बात हुई है, राइट। तो मैं सबसे ऊपर एच वन हेडिंग दूंगा, ठीक है। और ये एच वन हेडिंग दे दिया मैंने। एच वन में मैं लिखूंगा समथिंग अबाउट HTML। यहां पर हम लोग क्या करने वाले हैं, HTML के बारे में कुछ जानकारी पाने वाले हैं, राइट। तो मैंने एच वन टैग के बारे में आपको बताया है और मैं अभी क्या करूंगा, मैं यहाँ पे एक पैराग्राफ ऐड करूंगा, राइट। एक पैराग्राफ ऐड कर दिया और इस पैराग्राफ में मैं थोड़ी सी जानकारी लिख देता हूँ, ठीक है, अ, HTML के बारे में। नॉट नेसेसरी कि यह जानकारी आपके पास भी होनी चाहिए, मैं बस यहाँ पे कुछ डालना चाहता हूँ, इसलिए मैं HTML की इंफॉर्मेशन डाल रहा हूँ, राइट। क्योंकि हम लोग HTML सीख रहे हैं। आप लोग यहाँ पे कुछ भी डाल सकते हो, your personal information to, right. तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, थोड़ी HTML की इंफॉर्मेशन लेकर के आता हूँ और फिर मैं आपको ब्राउजर पे दिखाता हूँ सब कुछ। सो, यहाँ पर मैंने क्या किया है, थोड़ी सी इंफॉर्मेशन डाल दी है, देख लो यहाँ पर, मतलब बहुत सारी इंफॉर्मेशन है। तो यहाँ पर तो नहीं आपको पढ़ते आएगी, लेकिन मैं जब इसको यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा, ठीक है, ब्राउजर में जाके, उससे पहले मैं इसको बदल लेता हूँ, डॉक्यूमेंट को मैं कर देता हूँ H T M L, uh, about H T M L कर देता है, ठीक है। सो अबाउट HTML, ठीक है, तो ये हो गया। अभी हम लोग क्या करते हैं, जाकर के रिफ्रेश करते हैं, ठीक है। ये कर दिया मैंने रिफ्रेश और जैसे कि आप लोग देख सकते हो समथिंग अबाउट HTML और HTML means hypertext markup language, this is not a programming language but with this we can create web pages. चाहो तो आप लोग पढ़ सकते हो, ठीक है, यू, यू कैन रीड, ठीक है। और यहाँ पर आप लोगों को मतलब बहुत सारा कुछ पैराग्राफ ऐड करते आता है। और अगर आप लोग चाहो कि सपोज मान लो यहाँ से दूसरा पैराग्राफ चालू हो, राइट, यहाँ से मैं चाहता हूँ कि दूसरा पैराग्राफ चालू हो, तो मैं यहीं पे खत्म कर देता हूँ पी वाला, ठीक है, ये पी वाला यहीं खत्म कर देता हूँ और यहाँ से नए से शुरू करता हूँ, ठीक है। मतलब यहाँ से मैंने नया पी टैग शुरू कर दिया, राइट, और ये नया पी टैग है और ये एंडिंग वाला यहाँ पर नीचे आप लोग देख पा रहे हो, राइट, ये यहाँ पर है, राइट। तो यहाँ पर हम लोग क्या करने वाले हैं, ये पी टैग है आपका, ये एक पी टैग है और ये एक पी टैग है और उसके साथ में यहाँ पर मैंने एक एंडिंग में पी टैग रखा हुआ है, राइट, ये स्लैश पी। सो हमारा अभी अगर हम लोग ये प्रोग्राम सेव करते हैं और वापस मैं रिफ्रेश करता हूँ तो देख लो यहाँ पे ये अलग पैराग्राफ बन गया, ये अलग पैराग्राफ बन गया, right. That's what you can do with the paragraph tag, right. और अभी मैं आपको कुछ चीजें बताता हूँ, कुछ छोटी छोटी चीजें जो बहुत ज्यादा मायने रखती है ऑब्वियसली, राइट। अब मैं यहाँ पर समझो हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज को मैं बोल्ड करना चाहता हूँ, राइट। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे जाऊंगा अपने प्रोग्राम में, ढूंढूंगा कि हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज कहाँ है, तो ये यहाँ है, ठीक है। चलो भाई, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसको डाल देंगे b tag में, ठीक है। हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज इतना मैं डाल दूंगा b tag में, ठीक है। तो b tag में डालने के लिए simply you have to do this and then आपको करना पड़ेगा ये ऐसा, ठीक है। और ये इतना उठा करके हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज इतना उठा करके मैं डाल दूंगा अपने b tag के अंदर, राइट। ये हो गया हमारा हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, राइट। अब अगर मैं क्या करता हूँ, इसको सेव करता हूँ और वापस अगर रिफ्रेश करता हूँ तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज जो है वो बोल्ड में शो हुआ है, right, as you can see very well. तो यहाँ पर क्या हो सकता है, आप लोग यहाँ पे बोल्ड कर सकते हो, चाहो तो आप पूरे पैराग्राफ को बोल्ड कर सकते हो, राइट। पूरे पी टैग को अगर मैंने बोल्ड के अंदर डाल दिया तो फिर हम लोग ऐसा कर सकते हैं, राइट। और इसको नेस्टिंग ऑफ टैग्स कहते हैं, एक टैग के अंदर दूसरा टैग, दूसरे टैग के अंदर तीसरा टैग। अब हो सकता है कि मुझे ये मार्कअप जो है इतना, राइट, ये जो मार्कअप है मुझे ये italics में करना है, तो मैं ये भी कर सकता हूँ, right. I will write this I here and the slash I here, right. और मैं ये देखूंगा कि मेरा जो मार्कअप है अब वो italics में हो चुका होगा, right. Let's refresh the page. So as you can see यहाँ पे थोड़ा बहुत चेंज आया है, राइट, थोड़ा बहुत चेंज आया है। यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो मार्कअप जो है यह हाइपरटेक्स्ट और लैंग्वेज से अलग अलग दिख रहा है। सो हमारा जो ये i tag भी हो चुका है, राइट। और आप लोग सेम चीज, मतलब बोल्ड टैग से आप लोग b tag से बोल्ड करते हो, i tag से italics में करते हो, ये सेम चीज आप लोग क्या कर सकते हो कि इसको अलग टैग से रिप्रेजेंट कर सकते हो। जैसे i tag की जगह आप लोग ई em tag use कर सकते हो, मतलब एम्फासाइज बोलते हो उसको, ठीक है। तो ये ई em tag अगर मैं यूज करता हूं तो I will get the same result, ठीक है। मैं अभी रिफ्रेश करता हूं इसको सेव करके, तो देखो कोई चेंज नहीं है, राइट, क्योंकि E M tag is doing the same thing, right. और यहाँ पे अगर मैं b tag को रिप्लेस करता हूँ strong tag से तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, राइट। अगर मैं हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज इसको स्ट्रॉन्ग करना चाहता हूँ, बोल्ड एंड स्ट्रॉन्ग एक ही मीनिंग है। स्ट्रॉन्ग का मतलब क्या है, it is of some bold importance, like उसको स्ट्रॉन्ग करो टेक्स्ट को, मतलब उसको बोल्ड में शो करो, right, as simple as that. So ये चीजें आप लोग कर सकते हो, ठीक है, बड़ी आसानी से। तो हमने अभी यहाँ पर चार टैग्स देखे हैं, I tag, B tag, strong tag और एम्फसाइज टैग, राइट। होपफुली मैं आपको समझा पाया हूं कि ये क्या चीजें होती है। और हमने थोड़ा सा पी टैग को भी एक्सप्लोर किया और यहाँ पर हम लोगों ने एच वन टैग भी लिखा था, राइट। तो आप लोग यहाँ पर बड़ी आसानी से ये सारी चीजों को जो है कर सकते हो, ठीक है, बहुत आसान चीज है। सो, अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं। होपफुली आपको सारी चीजें जो है समझ में आ गई होंगी। और अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो आप लोग जो है पीछे जाकर के वीडियो को रिवाइंड करके देख सकते हो और सारी चीजों को खुद ट्राई करो। देखो कहीं आप लोग एंड टैग भूल गए हो या टैग गलती से दे दिया कहीं, या फिर जो टेक्स्ट आपको लाना था वो टेक्स्ट आपने लाया कि नहीं टैग के अंदर, राइट। वो टेक्स्ट का टैग के अंदर होना जरूरी है, राइट। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे आपके कंसेप्ट और भी ज्यादा क्लियर होते रहेंगे। So don't worry about that. So इसी के साथ में हम लोग अभी आगे बढ़ते हैं।